हाय दोस्तों, फरीन्स किचन में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके साथ आलू मटर की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। चलिए बनाते हैं आलू मटर की सब्ज़ी। आलू मटर की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक कढ़ाई। गैस ऑन कर लिया है मैंने, उसमें डालेंगे हम सबसे पहले तेल। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल गर्म होने के बाद इसमें हम डालेंगे ज़ीरा। सफ़ेद ज़ीरा डालेंगे हम। इसे तड़कने देंगे। ज़ीरा तड़कने के बाद हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई प्याज। प्याज को हमें लाइट गोल्डन होने तक अच्छे से फ्राई करना है। ज़्यादा डार्क नहीं करना है हमें प्याज को, बस लाइट गोल्डन ही करना है। हो गई प्याज लाइट गोल्डन अच्छे से। अब डालेंगे इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट। अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम अदरक लहसुन के पेस्ट को और कच्चापन जाने तक इसे हम भून लेंगे। भून गए अदरक लहसुन अच्छे से। अब डालेंगे इसमें हम बारीक कट किए हुए टमाटर। एकदम बारीक कट किए मैंने इसे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम टमाटर को। अब डालेंगे इसमें हम नमक और कुछ सूखे मसाले। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए। तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला पाउडर और चटपटा बनने के लिए हम डालेंगे इसमें आमचूर पाउडर। अब सारे सूखे मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और सूखे मसालों की कच्ची स्मेल जाने तक हम इसे भून लेंगे अच्छे से। भून लिया हमने सारे मसाले अच्छे से।
अब डालेंगे इसमें हम आलू। छोटे पीसेस में मैंने इसे कट कर लिया, छिलका हटा दिया है इसका। मसाले के साथ हम आलू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम आलू पहले डालेंगे, मटर बाद में, आलू 50 परसेंट गलने के बाद, क्योंकि मटर जल्दी से पक जाते हैं, आलू को टाइम लगता है। हाफ़ कप हम इसमें पानी डालेंगे आलू गलने के लिए। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ढक के रख देंगे इसे हम पाँच से दस मिनट के लिए आलू फिफ्टी परसेंट गलने तक। पाँच मिनट हो गए, हम देखते हैं आलू गले या नहीं फिफ्टी परसेंट। देखिए मसाला कितने अच्छे से भून गया है, तरी ऊपर आ गई है। देखते हैं आलू कितना गला है। फिफ्टी परसेंट आलू हमारा गल चुका है। अब डालेंगे इसमें हम हरी मिर्च। इसे मैंने छोटे पीसेस में कट कर लिया है, मिक्स कर लेंगे इसे अच्छे से। अब डालेंगे इसमें हम मटर। ये मैंने छिलके वाला मटर लिया है और कसूरी मेथी, इसे भी मैंने भून के डाला है। कसूरी मेथी और मटर को हम मसाले आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक दो मिनट तक हम इसे अच्छे से भूनेंगे। भून लिया हमने मटर मसाले के साथ अच्छे से। अब डालेंगे हम फिर से आधा कप पानी आलू और मटर पूरी तरह से पकने के लिए। डाल देंगे पानी, मिक्स कर लेंगे और ढक के रख देंगे हम मटर और आलू गलने तक पाँच मिनट के लिए। हो गए पाँच मिनट, ढक्कन हटा देंगे हम। देखिए मटर का कलर चेंज हो गया, इसका मतलब पक गए अच्छे से। आलू भी पूरी तरह से पक गए हैं। अब डालेंगे इसमें हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया। मिक्स कर लेंगे हरा धनिया को अच्छे से। आलू मटर की सब्ज़ी हमारी बनके रेडी हो चुकी है। गैस को कर देंगे हम बंद और कर लेंगे इसे हम डिश आउट। कर लिया हमने आलू मटर की सब्ज़ी को डिश आउट। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिए। Thank you.